हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम क्लास सेकंड, कैसे हैं आप सब? तो हम आपका अंकुश हिंदी पाठमाला भाग टू पढ़ रहे हैं। हम आपका पढ़ रहे हैं लेसन नंबर वन, बादल। तो हमने पोयम आपको अच्छे से पढ़ाई है, समझाई है। I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। फिर भी मैं आपको एक बार फिर समझा देती हूँ बादल के बारे में कि जो बादल है, जो ये एक अच्छी सी पोयम है। तो इस पोयम में बच्चों यहाँ पे देखो, मैं यहाँ से पढ़ के आपको समझा देती हूँ किस तरह जो है बादल बरसते हैं और किस तरह बारिश आती है, किस तरह बारिश जो है खेतों में, बाग में, गाँव में किस तरह बारिश जो है धीरे धीरे आती है, कहीं कहीं पर, कहीं जोर शोर से। इसके बारे में मैं आपको एक बार फिर से इस पोयम को अच्छे से पढ़कर आपको समझा देती हूँ। सागर से गागर भर लाते बादल काले काले, लाते साथ हवा के घोड़े दमकम फुर्ती वाले। कभी खेत में, कभी बाग में, कभी गाँव में जाते, कहीं निकलते सहमे सहमे, कहीं दहाड़ लगाते। कहीं छिड़कते नन्ही बूंदे, कहीं छमाछम पानी, कहीं सूखा ही रह जाता जब करते मनमानी। अब देखो, सागर से बादल जो है वो क्या करते हैं, सागर से जो है गागर भर लाते सागर से यानी कि समुद्र से, गागर मीन्स घड़ा, यानी कि समुद्र से अपने जो है घड़ा भरकर लाते हैं और तेज हवा के घोड़ों के साथ, बड़ी ताकत के साथ जो है बारिश लेकर आते हैं। कभी तो ये खेत में बरस जाते हैं, कभी ये किसी गार्डन में, बाग में बरस जाते हैं, कभी किसी गाँव में बरस जाते हैं। कहीं पर तो धीरे धीरे आती, सहमे सहमे यानी कि डरे डरे से जो है बारिश आती है और कहीं पर दहाड़ यानी कि जोर शोर से गरजते हुए बारिश आती है। कहीं छिड़कते नन्ही बूंदे, अब देखो कहीं पर तो हल्की फुल्की बूंदा बांदी छिड़क देते हैं, कहीं छमाछम पानी यानी कि कहीं पर जोर शोर की बारिश आकर छमाछम पानी भर जाता है। कहीं पर तो सूखा ही रह जाता है, कहीं पर बारिश बिल्कुल नहीं आती, वहां पर सूखा रह जाता है। जब बादल अपनी मनमानी करते, जब करते मनमानी यानी कि मनमानी में अपनी मर्जी करते हैं। जहां कहीं भी जाते बादल मोर पपीहा गाते, सबके जीवन में खुशियों के इंद्रधनुष बिखराते, यानी कि जहां भी ये बादल जाते हैं मोर और पपीहा जो है खुश हो जाते हैं और जो है गाना गाने लगते हैं, डांस करने लगते हैं। सबके जीवन में ये लोग क्या भर जाते हैं, बादल जो है, बारिश जो है सबके जीवन में इंद्रधनुष, इंद्रधनुष ये देखो बच्चों रेनबो जो है सात कलर्स के, one two three four five six seven colour जो है यहाँ पे रेड, ये orange, yellow, green, blue, ये पर्पल, वायलेट, ये सारे कलर जो है, ये जो है इंद्रधनुष कहते हैं इसको, रेनबो और इंद्रधनुष। जब बरसात के बाद जो है आसमान में जो एक सतरंगी सात रंगों का जो नजारा, दृश्य माने नजारा दिखाई देता है, उसे कहते हैं इंद्रधनुष। तो इस तरह जिस तरह इंद्रधनुष के सात रंग बिखेर जाती, इस तरह बारिश आने से जो है धरती पर खुशियां फैल जाती। कहीं पर जो सूखा होगा वहां पे जो है जमीन गीली हो जाती है, वहां पे अनाज उग जाते हैं, पेड़ पौधे लग जाते हैं, हरे भरे हो जाता है चारों तरफ। तो बड़े प्यार से धरती जो है बादल को अपने पास बुलाती है और कहती है कि अपने पानी के घड़े से जो है हम लोगों की प्यास बुझाओ। जमीन जो है बादल को अपने पास अपनी प्यास बुझाने के लिए बुलाती है। चारों तरफ हरियाली, बारिश आने से हर जगह जो है हरा भरा हो जाता है। तो बच्चों ये पोयम हमने यहीं तक रखी, इसके क्वेश्चन आंसर हम आपको अभी समझाते हैं। ये देखिए यहाँ पे कुछ ओरल क्वेश्चन है, मौखिक प्रश्न, इसको हम आपको समझा देते हैं। तो बादल कैसे हैं? बादल क्या है? काले काले। बादल कैसे मीन्स यानी कि बादल काले काले। बादल कहाँ कहाँ जाते हैं? बादल खेतों में जाते हैं, गांव में जाते हैं, बाग में जाते हैं। जब बादल मनमानी करते हैं तब क्या होता है? जब बादल अपनी मनमानी करते हैं तो वहां पर सूखा रह जाता है। मोर पपीहा कब गाते हैं? जब बारिश आती है तब मोर और पपीहा जो है गाना गाने लगते हैं। तो बच्चों यहाँ पे है शब्द अर्थ। शब्द माने होता है वर्ड, अर्थ माने मीनिंग, और उर्दू में कहते हैं शब्द को अल्फाज, अर्थ को माने। हिंदी में कहेंगे शब्द अर्थ। तो पहला है सागर। पहला क्या है? सागर। सागर यानी कि इसका मतलब है समुद्र। सागर को हम समुद्र कहेंगे। अल्फाज मानी है ये आप लोगों के, तो सागर को हम समुद्र भी कहेंगे। सेकंड है गागर। गागर माने घड़ा। गागर मीन्स घड़ा होता है। इसी तरह थर्ड है दमखम। दमखम माने ताकत। सहमे सहमे। सहमे सहमे मीन्स होगा डरे हुए और हिचकिचाते हुए। सहमे सहमे किसे कहेंगे बच्चों? डरे हुए और हिचकिचाते हुए, यानी कि डरते हुए। उसके बाद है दहाड़। दहाड़ माने जोर से गरजना, यानी कि बहुत जोर से आवाज आती है ना, जब बारिश आती है तो आसमान जोर से गरजता है, दहाड़ लगाता है, उसे कहते हैं दहाड़, जोर से गरजना। उसी तरह है मनमानी। मनमानी माने अपनी मर्जी से काम करना। क्या है बच्चों? अपनी मर्जी से काम करना। उसी तरह है इंद्रधनुष। इंद्रधनुष कहेंगे रेनबो को, जैसे बरसात होने के बाद आकाश में दिखाई देने वाला सतरंगी दृश्य, इसे कहेंगे रेनबो। तो हम इसके अल्फाज मानी जो है आपको हमने समझा दिया है। अब आगे हम इसके क्वेश्चन आंसर आपको कल समझाएंगे। अल्लाह हाफिज, thank you.